जय हिंद दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ के पार्ट टू। इससे पहले जो है वन टू ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस को डिस्कस कराया गया था। आज जो है ट्वेंटी फाइव से आगे क्वेश्चन सारे डिस्कस करेंगे। यानी कि जो सारे क्वेश्चन हमने कराया है ये किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछा है और आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। यूँ कहें कि नीट में अगर क्वेश्चन बनेगा तो इसी में से कोई ना कोई क्वेश्चन आ ही जाएगा इस चैप्टर से, ठीक है। चलते हैं सबसे पहला क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, which of the following contraceptive device is inserted by a doctor और trained nurse in uterus through the vagina. यानी ये यूट्रस है, ये है यूट्रस। यूट्रस में इनमें से कौन सा डिवाइस है जो डॉक्टर के थ्रू या ट्रेंड नर्स, यानी जो वेल ट्रेंड नर्स होता है उसके थ्रू जो वेजाइन मतलब यूट्रस में इम्प्लांट किया जाता है, इंसर्ट किया जाता है, ठीक है। तो ये एनसीईआरटी का लाइन है, सेम ऐसा ही एनसीईआरटी में लिखा दिया है। उसके बाद उसका एग्जाम्पल है कॉपर टी। कॉपर टी को क्या किया जाता है कि यूट्रस में डाल दिया जाता है, इंसर्ट कर दिया जाता है वेजाइना के थ्रू, या तो डॉक्टर करेगा या तो वेल ट्रेंड नर्स होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट देखो, तो आंसर इसका हो जाएगा copper T. Next, which of the following is an additional advantage of hormone releasing IUDs. Hormone releasing IUDs का एडिशनल एडवांटेज क्या होता है, ठीक है। तो आईयूडीएस क्या होता है? इंट्रा यूट्राइन डिवाइस है जो बर्थ कंट्रोल के लिए यूज़ किया जाता है। तो इसका आंसर है, देखते ही पहला ऑप्शन क्या है, increase the phagocytosis phagocytosis of sperm, ये तो गलत बात है। दूसरा, suppress sperm motility and fertilizing capacity of sperm, ये हार्मोन रिलीजिंग आईयूडीएस का काम नहीं है। दूसरा देखो, they make the uterus unsuitable for implantation and cervix hostile to the sperm, बिल्कुल सही बात है, ये भी एनसीईआरटी का एज इट इज लाइन को उठा के दे दिया क्वेश्चन बना के, ठीक है। तो क्वेश्चन तो इसका आंसर हो जाएगा three. Next, among the following method of contraception which can be regarded as most effective and easily reversible method of contraceptive, यानी कि ज़्यादा इफेक्टिव होना चाहिए और इजीली रिवर्सेबल होना चाहिए। पहला copper T, tubectomy, vasectomy, sterilization method. Simple सी बात है, ट्यूबेक्टोमी और वैसेक्टोमी जो होता है इसका जो रिवर्सिबिलिटी बहुत पुअर होता है, और इसी दोनों प्रोसेस को क्या बोलते हैं, स्टरलाइजेशन बोलते हैं। तो यही तो कहानी ख़त्म है इसका तीनों का। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आपका copper T.
Next, which of the following is a hormone releasing IUDs. इनमें से कौन सा आईयूडीएस है, इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस है जो हार्मोन रिलीज करता है? कॉपर तो कॉपर आयन रिलीज करता है, मल्टीलेयर 375 कॉपर आयन रिलीज करता है। ये एल एन जी ट्वेंटी क्या होता है? एल एन जी ट्वेंटी जो है copper release, hormone releasing IUDS है। तो आपका राइट आंसर क्या हो गया? L N G twenty. Next है कि which of the following can not protect the user from contraceptive, contrasting AIDS, यानी कि जो यूज़ करता है डायफ्राम, जो यूज़ करता है सर्वाइकल कैप, जो यूज़ करता है वॉल्ट्स, क्या यह यूज़र्स को एड्स से बचाएगा? तो इसका आंसर है नहीं बचा पाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑल दिस अबव। क्वेश्चन यही कह रहा है कि which of the following can not protect, कौन प्रोटेक्ट नहीं कर सकता है यूज़र को, किससे? कॉन्ट्रास्टिंग ऑफ एड्स से। तो diaphragm, cervical cap and vaults सभी के सभी जो है ये यूज़र को प्रोटेक्ट नहीं कर सकता है। प्रोटेक्ट करने के लिए मेल कॉन्डम का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है, या फिर फीमेल कॉन्डम का। नेक्स्ट देखो, इसका आंसर हो जाएगा 4। Implant under skin and injectable contain, यानी जो स्किन के अंदर इम्प्लांट किया जाता है और इंजेक्टेबल उस, जो इंजेक्टेबल होता है उसे, उसमें होता क्या क्या है, आखिर उसमें प्रोजेस्टेरोन होता है, एस्ट्रोजन होता है, एफ एस एच होता है, एल एच एच होता है, होता क्या है? तो हम जानते हैं कि उसमें होता है progesterone alone and progesterone oestrogen, दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 4। या तो प्रोजेस्टेरोन होगा या फिर प्रोजेस्टेरोन एस्ट्रोजन का कॉम्बिनेशन होगा। Next, birth control, a birth control implant having 6 small plastic cylinders and with the effective period much longer up to 5 years is, तो इसका आंसर हो जाएगा नोर प्लांट। ये बर्थ कंट्रोल के लिए जो है नोर प्लांट एक नया मेथड है, ठीक है, क्या है बाद में देखेंगे। आंसर हो जाएगा आपका 1 number. Next, which of the following is a terminal method of contraceptive to prevent the any more pregnancy. बोलता टर्मिनल मेथड, किसी को टर्मिनेट करके, तो ये तो है स्टेरिलाइजेशन मेथड जिसमें ट्यूबेक्टोमी और वैसेक्टोमी पढ़ते हैं। ये स्टेरिलाइजेशन जिसमें ट्यूबेक्टोमी और वैसेक्टोमी पढ़ते हैं, और वैसेक्टोमी यानी वासा डिफरेंशिया को कट करके पलट के इंसिस्ट कर दिया जाता है और ट्यूब फैलोपियन ट्यूब को कट करके इंसिस्ट कर दिया जाता है। तो आंसर हो जाएगा आपका 4 नंबर।
नेक्स्ट देखो, Norplant is a new form of birth control and it a, मतलब ये क्वेश्चन कर रहा है कि नॉरप्लांट जो है एक तरह का न्यू बर्थ कंट्रोल है, तो इसमें क्या होता है ये देखें। पहला ऑप्शन है, ऑप्शन है allow ovulation but does not allow fertilization, नहीं। Make the cervix cervical mucus thin making sperm entry into the uterus difficult, नहीं। Has progestin as the active ingredient, यानी प्रोजेस्टिन को एक्टिव इंग्रेडिएंट के रूप में नोरप्लांट में यूज़ किया जाता है, तो आपका राइट आंसर यही हो जाएगा, हो जाएगा क्या आपका तीन नंबर हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर हो गया थ्री। नेक्स्ट चलते हैं, MTP are considered relatively safe up to week of pregnancy, यानी ट्वेल्व वीक ऑफ प्रेगनेंसी, यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर तक जो है एमटीपी सेफ रहता है। अब फर्स्ट ट्राइमेस्टर जो है कितने मंथ का होता है, तीन मंथ का, तो तीन मंथ में कितने वीक हो गए, तो बारह वीक, चार से या बारह, ठीक है। यानी प्रेगनेंसी तीन, तीन या नौ मंथ के, यानी तीन ट्राइमेस्टर में होता है, ठीक है। चलिए आंसर हो गया आपका एक नंबर। दूसरा देखो, sterilization technique in a female which block gametes transport, female की बात कर रहा है, गैमेट ट्रांसपोर्ट का ब्लॉक कर देना and thereby prevent the conception, तो इसके लिए वैसेक्टोमी हो जाएगा, सॉरी ट्यूबेक्टोमी हो जाएगा, फीमेल में पूछा ना, वैसेक्टोमी मेल में हो जाएगा, ये हो जाएगा मेल में, ठीक है। चलिए आंसर हो गया four, tubectomy. Next, which of the following have been found to be a very effective and emergency contraceptive as they could be used to avoid pregnancy due to rape if given within 72 hours? यानी कि किसी पे रेप हो जाता है मान लिए किसी कारणवश, तो उसको जो है कौन सा कॉन्ट्रासेप्टिव यूज़ किया जाता है उसके लिए। तो पहला है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ प्रोजेस प्रोजेस्टोन्स, बिल्कुल सही बात है। दूसरा प्रोजेस्टोन एस्ट्रोजन का कॉम्बिनेशन दिया जाता है। तीसरा IUDs inserted within twenty four hours in coitus, ये भी सही है। तो आंसर हो जाएगा ए बी सी, सभी के सभी सही है, सभी के सभी सही है। नेक्स्ट देखो, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन यानी जिसको एस टी आई बोलते हैं, कैन गेट ट्रांसमिटेड, इसको बोलते हैं एस टी आई, इसको बोलते हैं S T I. Sexually transmitted infections can get transmitted easily during use of, तो डायफ्राम, सर्वाइकल का बर्थ पिल, हाँ सभी में, all this above, all this above.
Sexually transmitted infection से कुछ एमसीक्यू लिया गया है, देखा जाए। क्वेश्चन है which of the following STI is not, यहाँ पे जो है ना ये वाला S T I small S infections की, ठीक है, sexually transmitted disease, sexually transmitted infections की बात कर रहा है, इज नॉट, यहाँ पे है क्वेश्चन कि which of the following S T D S T I is not caused by bacteria. इनमें से कौन जो है जो बैक्टीरिया के कारण नहीं होता, जेनिटल हर्प्स, ये वायरल वायरस के कारण होता है, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा फोर। बाकी सब बैक्टीरियल ट्रांसमिटेड डिजीज है। Next, which of the following S T I and its causative agent is not correctly match. Wow, यहीं पे आंसर मिलेगा आपको। Genital warts, Haemophilus drosera, syphilis, Treponema pallidum. Genital herpes type two herpes simplex virus, trichomoniasis, Trichomonas vaginalis. तो देखिए आपको तो आपका जो है पहला नंबर ही गलत है। जेनिटल वार्ट्स जो होता है हेमोफाइलस डोसेरा से नहीं होता है, तो क्या होता है उसका एक्सप्लेनेशन दिए यहाँ पे देख लीजिए। आंसर वन है, एक्सप्लेनेशन देखिए। Genital warts are a commonly sexually transmitted infection caused by a virus, papilloma, human papilloma virus. यानी कि जेनिटल वार्ट जो होता है ह्यूमन ह्यूमन पेपिलोमा वायरस के कारण होता है। This virus is pass through a direct skin to skin contact, यानी स्किन के स्किन कॉन्टेक्ट आएगा तो ये ह्यूमन पेपिलोमा वायरस जो है ट्रांसमिट हो जाएगा एक पर्सन से दूसरे पर्सन में। With someone who has human papilloma virus on their skin, अगर मानते एक एक ह्यूमन बींग है दूसरा ह्यूमन बींग है, एक ह्यूमन बींग के स्किन में जो है ह्यूमन पेपिलोमा वायरस का इन्फेक्शन है, तो अगर आपका स्किन उसके कॉन्टेक्ट में आएगा तो आप में ट्रांसमिट हो जाएगा, ठीक है, ट्रांसमिट हो जाएगा, यही बात बोल रहा है। It can be pass from person to person during vaginal and anal sex, यानी वेजाइनल सेक्स या एनाल सेक्स के दौरान भी पर्सन से पर्सन जो है ट्रांसमिट हो सकता है। Next, which of the following sexually transmitted infection is caused by protozoans. इनमें से कौन सा डिजीज है जो प्रोटोजोआ के कारण होता है? तो राइट आंसर टू हो जाएगा ट्राइकोमोनासिस। ट्राइकोमोनासिस जो होता है प्रोटोजोआ के कारण होता है। नेक्स्ट देखो, which of the following S T Is can not be treated with antibiotic. इनमें से कौन सा जो है जो एंटीबायोटिक से ट्रीट नहीं किया जाता है, यानी जो भी जो भी वायरल डिजीज होगा एंटीबायोटिक से ट्रीटमेंट उसका नहीं होगा। गोनोरिया, क्लैमिडियोसिस, सिफिलिस बैक्टीरियल है तो इसका एंटीबायोटिक से ट्रीटमेंट हो सकता है, लेकिन जेनिटल हर्प जो होता है वायरल डिजीज है, इसका एंटीबायोटिक से ट्रीटमेंट नहीं हो सकता है। तो ओनली डी नंबर सही है।
Next question है, which of the following S T Is is caused by the human papilloma virus and is transmitted through intimate contact with infected person. अभी तो पढ़े इसके बारे में हम कि ह्यूमन पेपिलोमा वायरस जो है जन, ये क्या काउज करता है, तो ये काउज करता है जेनिटल वार्ट्स। आंसर हो जाएगा दो number. Next, a sexually transmitted infection which is completely curable is detected early and treat properly. मतलब इनमें से कौन सा सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ है जो अगर अर्ली डिटेक्ट कर दिया जाए तो वो जो है कम्प्लीटली क्यूरेबल होता है। आप ये इतना बात याद रखिएगा, जेनिटल हर्प्स हो गया, एच आई वी इन्फेक्शन हो गया और हर्पिस हो गया, इसको छोड़ के जितना भी एन सी ई आर टी में दिया हुआ है सारा का सारा क्यूरेबल है, बाकी ये क्यूरेबल नहीं है, एकदम ये क्यूरेबल नहीं है, ठीक है। एकदम याद रखना, दिमाग में बैठा लेना है। हेपेटाइटिस बी हो गया, जेनिटल हर्प्स हो गया, एच आई वी इन्फेक्शन हो गया, इसको छोड़ के जितना भी एन सी ई आर टी में दिया हुआ सारा का सारा क्यूरेबल है, ये क्यूरेबल नहीं है, इसका कोई इलाज नहीं है। तो आंसर हो जाएगा डी नंबर। लिख लीजिए कहीं पे इस बात को, कहीं लिख लीजिए। हम्म, तो देखो इसका थोड़ा एक्सप्लेनेशन दे दिए। Chancroid is a bacterial sexually transmitted infection, यानी कि बैक्टीरिया के थ्रू होने वाला डिजीज़ है ये। Cause by infection with Haemophilus ducreyi, ठीक है, आंसर याद रखिएगा, लिख लीजिए कहीं। एड्स डे कब मनाया जाता? तो एक दिसंबर को, ठीक है। Which of the following is most appropriate statement in defining, defining the infertility, यानी कि इनफर्टिलिटी के लिए सबसे अच्छा डेफिनेशन कौन सा है? देखो, <clears throat> couple is unable to produce children in spite of unprotected sexual co-inhibition even after two years. दूसरा, it is the inability to produce a viable offspring and is always due to defect and abnormality in the female partner. गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है, ये तो बिल्कुल ही गलत है, सबसे ज़्यादा गलत यही है। Infertility is due to the immature sex organ, नहीं। Infertility can not be helped by art, गलत बात है, हार्ट हेल्प किया तो आर्ट तो इसलिए है, तो सीधा सीधा आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर। टेरा भी कीजिएगा फिर भी ए आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए ही हो जाएगा, सीधा टेरा जो बोलो यही आंसर है। नेक्स्ट, सरोगेट मदर इज, जिसको भारे की मदर बोलते हैं, क्या बोलते हैं? भारे की मदर, यानी कि किसी के स्पर्म और ओवम को लेके फ्यूज़ कराने के बाद जाइगोट को जो इम्प्लांट कर दिया जाता है किसी दूसरे मदर में, उससे फिर जैसे मैच्योर हो जाता है फिर उससे बाहर निकाल लिया जाता है फ्यूटस को, ठीक है, तो वो होती है भारे की मदर। तो होगा future mother with embryo implanted from another, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा दो number. Next, the latest technique to produce child in a gift, zygote intrafallopian transfer, the full form of कहाँ पे है, यानी गैमीट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर, आंसर हो जाएगा दो number, gamete intrafallopian transfer.
नेक्स्ट लास्ट है क्वेश्चन है कि विच नहीं, all the following statement about ZIFT are correct but one is wrong, which one is wrong. तो इनमें से कौन रॉन्ग है? It is zygote intrafallopian transfer, सही बात है। जिफ्ट मतलब होता है zygote intrafallopian transfer. Zygote is transported into the fallopian tube after IUV, हाँ बिल्कुल ये भी सही बात है। Next, early embryo up to eight blastomere can also be transferred into the fallopian tube, सही बात है। Embryos within more than eight blastomere are also transferred into the fallopian, नहीं आठ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, आंसर हो जाएगा डी नंबर, यही गलत है, यही गलत है, यही रॉन्ग है, आंसर डी हो गया। इस तरह से जो है पूरा का पूरा क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। आपको अच्छा लगे तो शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए। Thank you, thank you for watching.